हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। तो आज मैं इस वीडियो में आप सबको बताने वाला हूं कि हम एक बोतल की हेल्प से एक स्मॉल vacuum cleaner कैसे बना सकते हैं, बहुत ही powerful vacuum cleaner कैसे बना सकते हैं। तो अगर आप आ, मेरे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए ताकि ऐसे ही वीडियोज़ आप तक हमेशा पहुंचती रहे। तो फ्रेंड्स, ये स्मॉल vacuum cleaner आप अपने स्कूल के साइंस प्रोजेक्ट में भी बना सकते हैं और प्राइज़ पा सकते हैं स्कूल से। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, स्मॉल vacuum cleaner बना ले बनाने के लिए हमें जो चीज़ का ज़रूरत है वो है सबसे पहला एक बोतल। ये देखिए, सबसे पहला एक बोतल, उसके बाद एक डीसी मोटर, इसे डीसी मोटर कहते हैं। ये डीसी मोटर है, ये इजीली से दुकान में अवेलेबल हो जाता है। ये एक डीसी मोटर और एक प्रोपेलर, ये देखिए ये प्रोपेलर है, एक प्रोपेलर और कुछ ये देखिए नेट का कपड़ा कुछ चाहिए और एक पाइप चाहिए, ऐसा पाइप चाहिए। आप किसी भी तरह का पाइप यूज़ कर सकते हैं या बिना पाइप के भी ये बन सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें इस बोतल को यहाँ से और यहाँ से चारों ओर कट कर लेना होगा, यहाँ से और यहाँ से कट कर लेना होगा इस बोतल को। तो ये देखिए मैंने कट कर लिया है, यहाँ से कट किया है, यहाँ से कट किया है, ऐसे था। उसके बाद जो ये पीछे वाला पार्ट है उसके पीछे यहाँ पर बहुत सारा छेद कर लेना है, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, सब जगह छेद कर लेना है। जितना हो सके पॉसिबल उतना छेद करना है, एक बीच में छेद करना है ताकि यहाँ से मोटर अंदर जा सके। तो सबसे पहले हमें इसके अंदर मोटर फिट करना होगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने मोटर लिया, डीसी मोटर, फिर इसके अंदर ऐसे फिट कर देंगे। इसके अंदर ये फिट हो गया फ्रेंड्स। उसके बाद इसके अंदर हम प्रोपेलर फिक्स कर देंगे। ये देखिए प्रोपेलर है, इसे हम फिक्स कर देंगे। ये हमारा ये फिक्स हो गया फ्रेंड्स। उसके बाद इसे रख देना है। उसके बाद उसके बाद जो नेट का कपड़ा था, नेट का कपड़ा को नेट का कपड़ा को इसके ऊपर ऐसे रख देना है। फिर जितना ये स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है उसको इतना काट लेना है, इतना काट लेना है चारों ओर। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने काट लिया है। फिर इसके चा इसके ऊपर ऐसे रख देना है। उसके बाद इसके चारों ओर टेप लगा देना है ताकि ये अच्छे से यहाँ पर फिक्स होकर रहे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसके चारों ओर टेप लगा दिया है ताकि ये फिक्स रहे। उसके बाद दूसरा पार्ट हमें बोतल का लेना होगा। उसके बाद इस दूसरा पार्ट को इसके अंदर कुछ इस प्रकार फिक्स कर देना होगा। ये देखिए, फिर फिक्स कर देना होगा। फिर इसके चारों ओर टेप लगा देना होगा हमें, इसके चारों ओर टेप लगा देना होगा ताकि ये भी अच्छे से फिक्स रहे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसके चारों ओर मैंने टेप लगा दिया है। उसके बाद कैप में पाइप के लिए यहाँ पर हमें छेद करना होगा। आप किसी भी चीज़ से छेद कर सकते हैं, कोई लोहा गर्म करके भी इसे छेद कर सकते हैं ताकि जो पाइप हमारा है वो अच्छे से यहाँ पर फिक्स हो सके। ये देखिए यहाँ पर अच्छे से फिक्स हो सके। ये देखिए फिक्स हो गया है। अब बारी आती है इसकी टेस्टिंग की ओर, और इसमें बैटरी की भी एक ज़रूरत है, तो बैटरी यहाँ पर आप फिक्स कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसे टेस्ट करके दिखते हैं। आप इस vacuum cleaner को बिना पाइप से भी, बिना पाइप के भी बना सकते हैं। ये देखिए मैंने पाइप खोल दिया है, बिना पाइप के ही मैं टेस्टिंग करके आप सबको दिखाने जा रहा हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स कैसे काम कर रहा है। मैंने बैटरी से साथ कनेक्ट कर दिया है। ये देखिए, ये देखिए कैसे काम कर रहा है। तो आप भी इसे बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ स्टोर हो गया, तो आप भी इसे बना सकते हैं, चाहे आप बैटरी को यहाँ पर कनेक्ट भी कर सकते हैं। तो ये रहा फ्रेंड्स आज का video friends. Thank you friends, love you all friends.